हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ compact का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। तो ये compact एम एल मैट लुक का है, बहुत अच्छा compact है। और इसके पहले मैंने इसके फाउंडेशन का रिव्यू किया है, वो तो सुपर्ब है। का ही फाउंडेशन मैंने अप्लाई किया हुआ है, उसका रिव्यू मेरे चैनल पे है, तो जाके आप वो भी चेकआउट करिएगा। और कैसी लगी वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और वीडियो पूरी एंड तक देखा करिए। और जो नए हैं मेरे चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों, और बेल बटन प्रेस करना ना भूलें। बेल बटन प्रेस करने से आपको मेरी वीडियो जल्दी देखने को मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो this is M L matte look matte look splendid makeup to way cake clear without flaw. ये भी बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एम एल का फाउंडेशन भी यूज़ करके दिखाया और मैंने उसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है क्योंकि वो वैसा प्रोडक्ट है। तो इसके बारे में चलिए जानते हैं। इसकी जो प्राइस है वो फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़ है। ये आपको ऑफलाइन भी डिस्काउंट प्राइस में मिल जाएगा एंड ऑनलाइन भी आपको डिस्काउंट प्राइस में मिल जाएगा। तो और इसका जो नेट वेट है वो ट्वेंटी ग्राम है और इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो थ्री ईयर की है। Light and bright soft powder rich in mineral ingredient and natural moisturizing factor. It touch your skin closely and naturally. Highlight your complexion with concealing flaws, bringing excellent makeup fixing effect. Its unique bright luster particles can stretch the ray, created 3D bright facial contour. इसमें बताया गया है कि ये ये compact यूज़ करने से अपनी स्किन ग्लो हो जाएगी, ब्राइटन हो जाएगी और एक थ्री डी इफेक्ट आएगा अपने फेस पे और कॉन्टोर भी हो जाएगा। तो चलिए इसको यूज़ करके देखते हैं। ऐसे पैकिंग में आता है, ये ऐसे पैकिंग के साथ है और ये स्किन कलर में है। इसका जो कलर टेक्सचर है वो बहुत ब्यूटीफुल है और इसे प्रेस करना पड़ता है तो ये बहुत ट्रिकी हो जाता है। तो इसे प्रेस करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा फर्स्ट, उसके बाद ये सेकंड, एक लाइट कलर एक डार्क कलर है और इसका जो स्पंज है वो ये इस तरह है। तो हम स्पंज से ही यूज़ करके देखेंगे। कलर यूज़ करने वाली हूँ, जो फर्स्ट है वही मैं यूज़ करूँगी। इसकी जो पैकिंग है वो बहुत मोटी है और ये यूज़ करके देखते हैं कि कैसा है ये प्रोडक्ट।
से यूज़ ना करते हुए आप ब्रश के हेल्प से भी यूज़ कर सकते हो और ब्रश के हेल्प से बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। तो ऑल ओवर ये गुड प्रोडक्ट है। तो इसकी फिनिशिंग भी बहुत स्मूथ है और पाउडर फॉर्म में ही है इसका जो टेक्सचर है वो। तो अच्छा है प्रोडक्ट, आप यूज़ कर सकते हो। इसे डेली बेसिस पे आप यूज़ कर सकते हो। इनके मेकअप के लिए आप ये प्रोडक्ट ले रहे हो तो ये इतना अच्छा नहीं है, इसे आप डेली यूज़ कर सकते हो तो ये बेटर है। ये आपको डेली यूज़ के लिए बहुत अच्छा है। तो ऑल ओवर ये प्रोडक्ट अच्छा है। और मैंने जो इसका शेड है वो मैंने वाइट इवोरी लिया है, ज़ीरो टू नंबर है, मेरे शेड का नंबर ज़ीरो टू है और किसी किसी शेड्स में मेरा ज़ीरो वन लगता है। इसे यूज़ कर सकते हो और मुझे अच्छा लगा ये प्रोडक्ट डेली यूज़ के लिए ये मैं यूज़ कर सकती हूँ। बट मैं पार्टी में या मैं किसी फंक्शन में जा रही हूँ तो मैं ये यूज़ नहीं कर सकती, इतना ये कवरेज नहीं देता है। तो ये डेली के लिए कवरेज इसकी बहुत अच्छी है और डेली बेसिस पे एक लाइट फाउंडेशन और लाइट compact ही यूज़ करना चाहिए। इस वीडियो को मैं यहाँ पे एंड करती हूँ। कैसा लगा वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।